शीट प्रोसेस होने के बाद आपको आपकी शीट का डिटा यहाँ पर मिल जाता है जो आप क्रॉस चेक कर सकते हैं एक एक्सल व्यू दिया गया है जिसे आप प्रॉपरली मॉडिफाई भी कर सकते हैं अपने डिटा के अक्कॉर्डिंग आप स्क्रॉल करके अपने डिटेल यहाँ पर चेक कर सकते हैं यहाँ पर कुछ बेसिक फंक्शनेटी दिवी है अगर आपको यहाँ पर डेट फिल्टर करना है पर्टिकुलर कोई डेट रेंज का ही डेट आपको कुश करना है तो आप यहाँ पर डेट फिल्टर का यूज कर स प्रकुलर सकते हैं आप फार मिल्टिकली आप sich प्रक्राट कर सकते हैं अगर आप के पास मंदीे में सीधों कर सकते हैं además इस पैसकूर होओ सेरस्य करना सब्यूंद करें एक्राट सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक ऑब्दिए आप को जिलए कर दिए एक new site box open होगा जिस पर आप click करके आपका जो भी new या update जो भी आपको party name करना आप उसको इस तरह से select कर सकते हैं data select होने के पाद सारे records को आप select all कीजिए आपको यहाँ पर save करना है document अगर आपने गलती से कोई दूसरे field map कर ली है तो यहाँ पर open drawer का option है जहाँ पर आप जाके change mapping कर सकते हैं अगर आप with item की sheet use कर रहे है तो आप यहाँ से कोई new item create करना चाहे तो आप item create कर सकते हैं तो एक पर select all करेंगे open drawer में जाएंगे send transaction to tally पर हमें click करना है यहाँ पर दिये गए हुए तीनों parameters को आपको cross check करना है जैसे आपका internet connection open होना चाहिए suite की application open होनी चाहिए साथ ही में tally में वो company open and selected होनी चाहिए अब हम यहाँ पर yes I check पर click कर देंगे आपका data automatic push होना चालो हो जाएगा tally के अंदर आप progress जो है application में check कर सकते हैं आपको notification मिल जाएगा like this your sales entry pushed into tally आप directly tally में जाके data cross verify कर सकते हैं तो